बिग बॉस 13 जहां पर आज आप लोगों को काफी जादा मज़ा आने वाला है जहां दोस्तों आज का दिन बिग बॉस में सबसे एंटर्टेनिंग दिन होने वाला है वीकेंड का वार में जहां पर आज सल्मान खान सभी से कोशन पूछते हुए नजर आएंगे इस पूरे टास्क को कंप्लीट करते हुए नजर आएंगे आपको बता दें कि आज जो टास्क होगा शावर टास्क वो जोडी के अंदर होने वाला है यानि कि एक अकेला सदस्य जैसे पहले शावर के नीचे जाकर बैठता था अब वो नहीं होगा दो सदस्य जाएंगे और वो शावर के लिए तयार रहेंगे लेकिन सवाल ये है कि इस बार जो कोशिन पूछने वाले हैं सलमान खाथ उसका दोनों को सेम आंसर देना है और उसके बाद में घरवाले डिसाइड करेंगे कि ये सही है या नहीं और उसके बाद में अगर वो डिसागरी करते हैं तो उनके अपर शावर किया जाएगा अब ऐसे ही आज आपको जोडी में सबसे पहले कंटेस्टेंट्स जो जाते हुए नज़र आएंगे शावर्ट टास्क के लिए वो होने वाले हैं सिधार्ट शुकला और असीम रियास्त और उनसे जो सवाल पूछा जाएंगे वो पुछ ऐसे हैं दोस्तों पहला सवाल होगा कि कौन से कंटेस्टेंट को घर भेजना चाहिए तो असीम और सिधार्ट दोनों साथ में कहते हैं कि अरहान खान को घर से बाहर भेजना चाहिए और सभी घरवाले डिसग्री करते हैं और उससे उनके अपर शावर किया जाता है और उसके बाद में कौनसा सदस से प्लतु के पंगे असीम से ले रहा है उसका भी सवाल का जवाब दोनु साथ में एक ही जवाब देते हैं और असीम और सिद्धारत कहते हैं कि अरहान खान है जो की असीम से फाल्टू पंगे ले रहा है और फिर से घरवाले इस टास्क को इंज्वाय करते हुए सभी डिस अगरी करते हैं और इंग दोनों के उपर पर शावर हुआ तर किया जाता है और सभी घरवालों को इस शावर में काफी जादा मज़े आने लगते हैं तो उसके बाद में जैसा कि आप सब जानते ही हैं कि सभी पे शावर बस होता ही जाता है और जब उनसे तीसा सवाल पूछा जाता है तो वो यह है कि कौन इस घर में रंग बगलू है तो इसमें वो दोनों अलग-अलग आंसर देते हु वो ये है कि घर में कौन है जो शुकला के अलावा जेल जाना डिजर्व करता है तो असीम और सिदार्थ दोनों एक साथ कहते हैं कि पारश शावडा और फिर से घर वाले डिसागरी होते हैं और उनको शावर मिलता है और उसके बाद में जो जोड़ी जाने वाली है शावर टा तो माहिरा आर्ति का नाम डेती है और पारश असीम का नाम लेते हैं और दोनों का जो आंसर है वो लोगों को यानि की घर वालों को पसंद नहीं आता और वो डिसागरी करते हैं और उनके अपड़ किया जाता है फिर से शावर और इस बार शावर में कुछ अलग अलग तो दोनों ही एक ही आंसर देते हैं वो कहते हैं कि सिधार्त शुकला और सभी घरवाले फिर से अगरी नहीं करते हैं और फिर से उनके पर शावर किया जाता है तो वहीं पर दोस्तों आपको बता दे कि इसके बाद में जो उनसे सवाल पुछा जाता है वो ये है कि किसके रहने ना रहने से कुछ फरक नहीं पड़ता तो सभी यानि कि दोनों कंटेस्टेंट पारश चाबडा और माहिरा शर्मा एक ही आंसर देते हैं वो है आरती और सभी घरवाले फिर से कुछ नहीं करते हैं और उनके पर पड़ जाता है शावर तो ऐसे ही आज काफी जादा मज़ा आने वाला है सभी को लेकिन उसके बाद में जो जोड़ी जाने वाली है वो ये जोड़ी है जो कि एक बाद फिर से घर के अंगल लोट के आई है जो कि यह है रश्मी देसाई और देवो लीना देवो लीना और रश्मी देसाई से सवाल जो पहला किया जाता है वो है घर वालों में सबसे लंबी रेस का घोड़ा कौन है तो बिना आंसर के ही शावर उन पर कर दिया जाता है और उसके बाद में जो कोशिन उनसे पूछा जाता है वो ये है कि कौन वाइल कार्ड एंट्री से नाखुश है और इस कोशिन का जो आंसर देव लीना और रश में देती है वो एक ही होता है और होता है कि सिद्धार्त शुकला इससे नाखुश है और फिर से उनके पर शावर किया जाता है हाला कि जैसा कि आप लोग अभी तक देखते आ रहे हैं कि सभी पे शावर होना ही होना है क्योंकि सभी घरवाले काफी ज़्यादा मजा के अमूड में है और काफी ज़्यादा एंटर्टेन हो रहे हैं तो मही पर जब उनसे तीस्ता सवाल पूछा दाता है तो वो यह है कि आरती और शेफाली में से अच्छा कैप्टेन कौन है लेकि फिर से उनके पर शावर किया जाता है अला कि इस कांसर घरवालों को पसंद आये ना आये अग उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा क्योंकि सभी घरवालों को शावर से काफ सी जादा मज़ा आ रहा है और सभी एक दूसरे के उपर शावर कराते होगे नजर आ रहे है तो वही पर चौता सवाल जो कि देवुलीना और रश्मी से पूछा जाता है वो है कि घर में कौन कैप्टिन बनने लायक नहीं है तो सभी यानि कि देवुलीना और रश्मी देशाई एक ही अंसर देते हैं जो कि है असीम रियाज और असीम रियाज को नाम लेते ही उनके परिबाफ फिर से शावर कर दिया जाता है और उसके बाद में दोस्तों बात करें कि तीसी जोडी कौन से जाने वाली है तो वो ये है वो है तो दोस्तों वहीं पर आप बात करें कि कौन से जोड़ी अगली जाने वाली है तो वो है हिंदुस्तानी भाव और शेहनाज गर और इनसे जो पहला सवाल पूछा जाता है वो ये है कि आप दोनों में से एंटर्टेनर नमबर वन कौन है और भाव और शेहनास दोनों मिलकर बोलते हैं कि भाव यानि कि हिंदुस्तानी भाव है जो कि सबसे जादा एंटर्टेन करते हैं लेकिन घरवाले काफी जादा मजे लेते हुए नजर आते हैं इन दोनों के और इन दोनों के आंसर से डिसगरी कर देते हैं और उनके बाद फिर से उनके पर शावर किया जाता है और उसके बाद में दूसरा सवाल इन दोलों से पूछा जाता है वो ये है कि शेहनास और भाव में से इंग्लिश किसकी अच्छी है और फिर से शावर उनके पर किया जाता है कौन सा फिर जो सवाल आता है वो है कि कौन सा वाइल कार्ड एंट्री स्ट्रॉंग आया है फिर से इस सवाल से ना कोई मतलब रखते होए फिर उनके पर शावर किया जाता है तो दोस्तों ये कुछ जोड़िया थी जो कि आज शावर टास्क में हिस्सा लेने वाली है जिसके सभी काफी जादा मजे भी उठाने वाले है और दोस्तों आज आप देखेंगे कि जो वाइल कार्ड एंट्री आने वाली है वो भी काफी जादा दमदार होने वाली है और साथ ही साथ आपको बता दें कि उनका जो नीचर है वो साफ साफ सिधार शुकला के जैसा बताया जा रहा है यानि कि उन्हें गुस्ता भी जल्दी आता है और वो हट्टे कट्टे तो हैं ही तो वहीं पर देखना काफीज़ा दिल्चस्क होगा कि ये अब सिद्दार शुक्ला को टक कर देंगे या फिर उनके साथ में एक गेम खेलने वाले तो दोस्तों अब आपको क्या लगता है कमेंट करके ज़रूर बताईए और जैसा कि आप सब जानते ही है कि बिग बॉस इलिटेर हर अपडेट यहाँ पर आपको हमारे चैनल यानि की खेलो खेलो पर मिलती है सबसे पहले तो इसको सब्सक्राइब करना ना भूलिया और बैल आइकन दबाना ना भूले अगर आप यहाँ तक आही चुके हैं तो एक बोनस बात आपको आज एक बाग फिर से बता देते हैं हम जी है दोस्तों आपको बता दें कि आज ही रश्मी देशाई और साथी साथ देवलीना एक और माइन गेम खेलने वाली हैं और दूसरी तरफ आपको नजर आने वाली है हिमाची खुराना और साथी साथ शेहनाज गिल और इन दोनों के बीच में एक बाप फिर से काफी कुछ जगडे आपको देखने को मिलेगे जहां पर अब शेहनाज गिल भी अपनी गलती मानने से इंकार करती है और कहती है कि अ मेरे साथ भी यही हुआ था मुझे भी ऐसा बोला गया था और साथी साथ तुमने मेरी कॉल, रिकॉर्डिंग्स, वीडियो, फोटो भी तक वाइरल कराई है और किसी को इजग ना दे पाओ तो बेजग ना करो और साथी साथ यहां पर काफी कुछ आपको नजर आने बाला ह अरहान के बीच और सिदाश चुपला के बीच में क्योंकि इन दोनों की तॉप वैसे भी नहीं बन रही है लेकिन वहीं पर पारस और माहिरा दोनों ये डिसकुस करते होए नजर आएंगे कि क्या गलती सिर्फ इनकी होती है या फिर अपनी लेकिन यहां भी पारस अपना मा आपको नजर आएगा और सल्मान सार एकबाफ फिर से लगाने वाले हैं अरहान खान और साती सात शदार शुकला की क्लास क्योंकि इन दोनों का जो मसला है वो कल सॉल्व होते होते रहे गया था क्योंकि टाइम कम था और आज उनकी क्लास ली जाएगी क्योंकि ये दोनों ही आपस में काफी ज़्यादा अग्रेशन से बात करते हुए नजर आते हैं और साथे साथ बाहर मिलने की धंकी देते हैं और जहां पर सदा शुक्ला फिर से अपने चल अफ्तार में नजर आने बाले हैं कि इसने तो मा का दंगाई है तो मैं इसकी मा की रिस्पेक्ट करूँआ और इसको मिल के आऊँआ और फिर जो होगा वो देखा जाएगा लेकिन यहां पर सलमान खान कहते हैं कि जो तुम बाहर कर सकते हो वो तो तुम घर में भी कर सकते हो लेकिन शो तुमारे लिए important है इसलिए तुम यह सब नहीं करोगे लेकिन क्या तुमारे लिए real life important है या नहीं है वो चीज तुम्हें अपनी ध्यान रखनी पड़ेगी क्योंकि तुम लोग जो करने वाले हो वो तुमारी रियल इमेज को काफी ज़्यादा नुकसान पहुचाती है और यहाँ पर बिग बॉस के अंदर वैसे भी सबी कंटेस्टेंट अपने रियल अफ्तार में नजर आते हैं और बिग बॉस ऐसा गेम है जो कि प्रवोक करते हुई नजर आता है हर एक किसी कंटेस्टेंट को तो दोस्तों यहाँ पर यह रेखना काफी दिर्चस्प होने वाला है कि आज का जो वीकेंड का वार है वो कितना जादा शानदार और कितना जादा मज़िदार होने वाला है तो दोस्तों अब आपको क्या लगता है कमेंट करके जरूर बताइए और साथी साथ बने रही है हमारे साथ ताकि आपको मिलती रहे ऐसे ही बिग बॉस रिल्टेड हर अपटेट सबसे पहले और अगर आपको लगता है कि किसी एक कंटेस्टेंट को अब मिड वीक में चले जाना चाहिए तो वो कौन होना चाहिए कमेंट कर भी जरूर बताइए क्योंकि अब तक सबसे जादा जो इरिटेटिंग और सबसे जादा ना पसंद किया जाने वादा कंटेस्टेंट है वो है माहिरा शर्मा और अगर आपको भी लगता है कि माहिरा शर्मा को अब गेम छोड़के चली जाना चाहिए और सबी को उनका इविक्षिन इतना जादा इंपोर्टेंट लगता है तो हैस्टेग माहिरा शर्मा को निकालो आप कमेंट में लिखिए और सबस्क्राइब करना ना भूली हमारी चानल खेलो खेलो को ताकि आपको मिलते रहे ऐसे ही बिग बॉस की हर अपडेट सबसे पहले